2021 England और इंडिया के बीच पांच टेस्ट मैच के मुकाबले में से Team India दो एक से लीड कर रहा है। आखिरी टेस्ट मैच एजबास्टन में खेला जाएगा। Team India 2007 के बाद से England में Test series नहीं जीता। क्या 15 साल का इंतजार अब होगा खत्म? हेलो दोस्तों, मैं हूं सभी, आप देख रहे हैं Indian Cricket Research. दोस्तों, अगर आप चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए देखते हैं। 2021 में हुआ पांचों सीरीज के मुकाबले में पहला टेस्ट मैच नॉटिंघम में खेला गया। England ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने की निर्णय लिया। England के पहले पारी में एक सौ तिरासी रन बनाए, फिर Team India पहले पारी में बल्लेबाजी करके 278 रन बनाए। दूसरे इनिंग्स में England ने 303 रन बनाए और Team India को 209 रन का लक्ष्य दिया, लेकिन मैच ड्रॉ हो गया। प्लेयर ऑफ द मैच बना जो रूट। अब आता है दूसरे टेस्ट मैच। दूसरे टेस्ट मैच लॉर्ड्स के मैदान पर खेला गया। England ने पहले टॉस जीतकर गेंदबाजी को चुना। भारत ने पहले पारी में तीन रन बनाए। England की टीम बल्लेबाजी करते हुए पहले पारी में तीन सौ इक्यानबे रन बनाकर सत्ताईस रन का लीड दिया। उसके बाद फिर भारत ने दूसरे पारी में दो सौ अठानबे रन बनाया और England ने दो सौ इकहत्तर रन का पीछा, यानी Team India के दो सौ अठानबे और England के लीड सत्ताईस रन को घटाकर जो दो सौ इकहत्तर रन Team India के बचे हैं, ये लक्ष्य का पीछा करने के लिए England ने बनाया सिर्फ 120। Team India को एक सौ इक्यावन रन से जीत मिला और दूसरे टेस्ट मैच एक जीरो के मुकाबले से लीड England के सामने रख दिया। अब आता है तीसरा टेस्ट मैच। तीसरा टेस्ट मैच हेडिंगले में खेला गया। Team India ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने के निर्णय लिया। Team India पहले पारी में सिर्फ 78 रन में ही ऑल विकेट डाउन हो गए। उसके बाद England ने पहले पारी में 432 रन बनाए और Team India के लिए महासंकट खड़े हो गए। तीन सौ चौवन रन का लीड्स मिल गए। दूसरे पारी में Team India ने जब बल्लेबाजी करने के लिए आए तो 278 रन बनाकर ही ऑल विकेट डाउन हो गए। England को छिहत्तर रन से जीत मिला तीसरा टेस्ट मैच और Test series के मुकाबला एक एक करके बराबर हो गए। अब आता है चौथा टेस्ट मैच। चौथा टेस्ट मैच ओवल में खेला गया। England ने पहले टॉस जीतकर गेंदबाजी करने के निर्णय लिया। Team India ने पहले बल्लेबाजी करते हुए एक सौ इक्यानबे रन बनाए। उसके बाद England ने Team India के एक सौ इक्यानबे रन का पीछा करके 290 रन बनाया और निन्यानवे रन का बढ़ोतरी दे दी। दूसरे पारी में Team India ने शानदार वापसी की, चार सौ छियासठ रन बनाए और England के लिए तीन सौ अड़सठ रन का टारगेट दे दिया। फिर England तीन सौ अड़सठ रन का पीछा करते हुए 210 रन में ही सिमट गए। Team India एक सत्तावन रन से चौथा टेस्ट मैच जीतकर दो एक से सीरीज के मुकाबला लीड कर रहा है। कोरोना के कारण सीरीज पूरा नहीं हो पाया, इसीलिए फर्स्ट जुलाई 2022 सीरीज के आखिरी टेस्ट होने वाला है। पांच मैचों के सीरीज में चौथा टेस्ट हुआ था 2021 के सितंबर दो में और लगभग एक साल के बाद सीरीज के फाइनल मुकाबला होने जा रहा है। चलिए इसी बीच Team India स्क्वाड को देख लेते हैं। शुभमन गिल, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, चेतेश्वर पुजारा, हनुमा विहारी, के एस भरत, ऋषभ पंत, रविंद्र जडेजा, रविचंद्रन अश्विन, शार्दुल ठाकुर, Jasprit Bumrah, उमेश यादव, मयंक अग्रवाल, प्रसिद्ध कृष्णा, मोहम्मद शमी और मोहम्मद सिराज। फर्स्ट जुलाई सीरीज के आखिरी मुकाबला होगा, लेकिन बहुत बुरा खबर है Team India के लिए। रोहित शर्मा कोरोना पॉजिटिव के कारण मैच से बाहर हो गया है, इसलिए उनके जगह Jasprit Bumrah Team India के कप्तान बने और England के कप्तान बेन स्टोक्स। इसके साथ England के नया टेस्ट क्रिकेट हेड कोच बने न्यूजीलैंड के खिलाड़ी ब्रेंडन मैककलम। चलिए इसी बीच England के स्क्वाड को देख लेते हैं। Alex Lees, Harry Brook, Joe Root, Ollie Pope, Zak Crawley, Ben Stokes, Jonny Bairstow, Sam Billings, Craig Overton, Ben Foakes, James Anderson, Jamie Overton, Matthew Potts, Stuart Broad और जैक लीच। England और न्यूजीलैंड के बीच अभी अभी जो मुकाबला हुआ है उनमें England सात विकेट से जीता, यानी न्यूजीलैंड के टॉप क्लास गेंदबाजों के सामने England के बल्लेबाज बहुत अच्छे बल्लेबाजी किए हैं। जो रूट और जॉनी बेयरस्टो काफ़ी अच्छा फॉर्म में है, उसके साथ जेमी ओवरटन के ऊपर भी नज़र रखना होगा। England का नया गेंदबाज मैथ्यू पॉट्स, पूरा नाम मैथ्यू जेम्स पॉट्स, अभी बहुत अच्छे गेंदबाजी कर रहे हैं और उनके साथ स्टुअर्ट ब्रॉड और जेम्स एंडरसन को England के लिए फास्ट गेंदबाज के रूप में देखा जा सकता है। स्पिनर्स जैक लीच और जो रूट को देखा जा सकता है, क्योंकि जो रूट का spin bowling attack team India के लिए तो पहले घातक साबित हुए थे और न्यूजीलैंड के खिलाफ भी एक विकेट चटकाए। तो चलिए इंडिया के खिलाफ England के कौन-कौन खिलाड़ियों को देखा जा सकता है देखते हैं। Alex Lees, Zak Crawley, Ollie Pope, Joe Root, Jonny Bairstow, Ben Stokes, Jamie Overton, Matthew Potts, Stuart Broad, James Anderson और जैक लीच। England के बल्लेबाजों में अगर देखा जाए तो जो रूट और जॉनी बेयरस्टो बहुत बढ़िया फॉर्म में है और गेंदबाज के तरफ अगर देखा जाए तो जेम्स एंडरसन और मैथ्यू पॉट्स के गेंद को संभाल कर खेलना होगा। उसके साथ जो रूट ऑफ ब्रेक स्पिन गेंदबाजी करने के लिए देखा जा सकता है, क्योंकि इंडिया के बल्लेबाज ऑफ स्पिन के सामने थोड़ा प्रॉब्लम आते हैं, लेकिन जैक लीच इतना काम नहीं आ सकता है क्योंकि Team India के बल्लेबाज लेग स्पिन बहुत अच्छे खेलते हैं। चलिए इसी बीच Indian Cricket Research के तरफ से Team India के एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन को देख लेते हैं। शुभमन गिल, हनुमा विहारी, चेतेश्वर पुजारा, Virat Kohli, श्रेयस अय्यर, ऋषभ पंत, रविंद्र जडेजा, Jasprit Bumrah, रविचंद्रन अश्विन, मोहम्मद शमी और मोहम्मद सिराज। Test cricket जीतने के लिए Indian Cricket Research हमेशा कहते हैं, पहले इनिंग्स में किसी भी टीम अगर ज्यादा रन बनाता है तो उन टीमों का जीतने का चांसेस काफी बढ़ जाता है, लेकिन गेंदबाज के ऊपर डिपेंड करेगा। इसलिए टेस्ट मैच के पहले इनिंग्स बहुत महत्वपूर्ण होता है। पांच मैचों के सीरीज दो एक करके लीड दिया है Team India ने। आई होप सबसे लंबे मैचों का सीरीज Team India जीते। Best of luck team India.
Team India के बल्लेबाजों को जिमी एंडरसन और मैथ्यू पॉट्स के गेंद को संभाल कर खेलना होगा। पहले इनिंग्स में एक बड़े स्कोर के लिए फोकस रखना जरूरी है। Team India के गेंदबाजों को जल्द से जल्द जो रूट और जॉनी बेयरस्टो के विकेट निकालना होगा। आखिरी टेस्ट में से ये अगर जीत जाते हैं Team India तो काफी बड़े जीत होगा England के खिलाफ। England में ही England को हराकर Test series जीतने के लिए। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर करेगा और सब्सक्राइब करके Indian Cricket Research चैनल के साथ जरूर जुड़े रहेगा। तो दोस्तों आज के दिन में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, भारत माता की जय, बाय बाय, टेक केयर।